मित्रो इस समय हम खड़े हैं गंगा नदी के किनारे प्राचीन सभ्यता द्वार जो पाटली पूत्र के धरोहर के रूप में जाना जाता था औस धरोहर को जीवन्त करने के लिए उस यादगार को ताजा करने के लिए बुर्तमान सरकार के मुख्य मंत्री मानिया नितीश कुमार जी ने सभ्यता द्वार बनाने की कलपना की जो आज गंगा नदी के किनारे ग्यान भवन के ठीक पीछे गांधी मैदान के बगल में ये ब आम लोगों के लिए हुई है आम लोग इसको देखते हैं आकर इसका उद्गाटन 21 माई 2018 को बिहार के मुखे मंत्री मानिय नितिश कुमार जी ने किया था और ये सभेता द्वार जो हम देख रहे हैं उपर यहां बिहार से जुड़े जो महापुरुस हैं भगवान बुद्ध भगवान महाबीर समराट आसोक और मेका आस्थनीज इनके विचार यहां पर दरसाये गए हैं यहां पर हम भगवान बुद्ध के उस विचार को हम पढ़ रहे हैं जो यहां दरसाया गया है भगवान बुद्ध आपने विचार में कहते हैं कि यह नगर आरिया वर्त का बना रहेगा ये हमारी दूसरी तरफ समराट अशोक का विचार है ये कितना महान विचार है समराट अशोक कहते हैं कि दूसरे धर्म का सम्मान करें क्योंकि इससे अपने ही धर्म की प्रतिष्ठा बढ़ती है इसके विपरित आचरन करने से अपने धर्म का प्रभाव तो घट ताही है, दूसरे धर्म की भी छती होती है, यह महान समराट अशोक के विचार है, उस तरफ हमारे दूसरी तरफ गंगा नदी के रुख के तरफ है, भगवान महाबीर और जो यातरी, बिदेशी यातरी मेगास्थनीज जो भारत आया था और विहार आया था, वो विहार में आ करके जो कुछ उसने देखा आपने आपने यात्रा विर्तांत में मेगास्तनीज ने इसका पूरा विवरन लिखा है मेगास्तनीज के भी विचार यहां पर करनांकित किये गए हैं यह अदभुत द्रिश्या खुबसूरत पार्क जो बना हुआ है इसे इसे सभेता द्वार की हुचाई 105 फीट है और यह पटना का सभेता द्वार बनने के बाद गेटवेफ इंडिया मुंबई और इंडिया गेट दिल्ली और फतेहपूर सीकरी का जो आकबर का बनाया हुआ जो बुलंद दर्वाजा है उसके बाद उन एतिहासिक धरोहरों में से यह पटना का सभेता द्वार भी आ गया है हम यहां आ गया है मेगास्तनीज के उपदेश या विचार यो भी रहे हैं मेगास्तनीज लिखता है कि पाटली पूत्र का बैभाव एवं एस्वरिय पर्षियन समराज्य के महान सहरों सूसा एवं इकवताना से कहीं बढ़कर है यह मेगास्तनीज के बिचार है पाटली पूत्र के बारे में कितनी उम्दा बाते मेगास्तनीज ने किया है पाटली पूत्र के बारे में आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि पाटली पूत्र का बैभाव मेगास्तनीज के दोरान आने के करम में उस जमाने में कितना कितना जबरदस्त रहा हो सभी जीवित प्राणियों को सम्मान देना अहिंसा है अहिंसा की इससे उतक्रिष्ट परिभासा और कुछ नहीं हो सकती है ये सभेता अद्वार भारत के जितने लोग हैं जदी वो पटना आना चाहेंगे तो सभेता अद्वार जरूर देखेंगे और हमारे साथ इस समय सभेत महादलित परिशंग के पटना जिला के अध्यक्ष स्री सुरेश कुमार जी है ये खुद परियतन विभाग के अधिकारी रह चुके हैं और दूसरे तरफ हमारे दूसरे सुरेश कुमार गांधी जी है जो महादलित परिशंग पटना जिला के महा सचीव है और हमारे बगल म यहां के गार्ड हैं सुरक्षा गार्ड है जो यहां यह जो कलाकिर्तियां है यह जो धरोहर है यह गार्डन है यहां फूल के बगीचे है उसको कोई नुकसान न पहुंचे उसकी सुरक्षा के लिए है बाबू यह बताई आपका नाम क्या है मेरा नाम सोहन कुमार यादो है आचछा आप ये कब कब खुला है आम लोगों के लिए 2018 को खुला है और यहां बहुत सारे पर्यतक परती दिन आते हैं आने के बाद में लोगों को किसा लगता है लोग क्या कहते हैं और इसकी प्रसंसा करके जाते हैं मैं इधर जो अपने कैमरे को लेकर के घुमा रहा हूँ ये गंगा नदी के दूसरे छोर का है और गंगा नदी पर मुझे लगता है कि सायद दुनिया के सबसे बड़ा ब्रेज गंगा नदी पर बन रहा है अंडर कंस्रक्शन है तो इन ही शब्दों के साथ हम इस वीडियो को यहीं कुलोज करते हैं और आप से बिदा लेते हैं बबन रावत पटना से बदबत धन्यवाद और सुबरात्री